कश्मीर के अजादी के नारे लग रहे थे मस्जिदों से लाउडी स्पीकर पर हिंदों के खलाब वाइलेंस वार्निंग का अलांस्मेंट हो रहा थे कश्मीर के अजादी के नारे लग रहे थे जिहादी उन्माद अपने चरम पर था कश्मीर बनेगा पाकिस्तान हिंदों से कहा जा रहा था कि अपना घर थन दौलत और औरतें छोड़कर चले जाओ महिलाओं से ब्रूटल रेप हो रहे थे और मजबूरी में कश्मीरी पंडितों की आबादी अपने कश्मीरियत लेकर वहां से चले गई हैरानी तो इस बात की है कि जो लोग इन तमाम खटनाओं के लिए मूल रूप से जिम्मिदार ठहराए गए वैसाता के गल्बिहा करते हुए देखे गए हमारे साथ आखरी तक बने रही गा आज का विशह जितना गंभीर है उसे उतना ही एक नोर क्या गया है हम बात कर रहे हैं फिल्म कश्मीर फाइल की कश्मीर के इन भारत वासियों पर ना तो कभी किसी सरकार को दया आई और ना ही समाच का आएना होने का तम भरने वाले बॉली वोट को आज की दोर में कश्मीर का मुद्दा फिर से चर्चा में है और इसकी वजह है 11 मार्च को रिलीज हुई फिल्म तक कश्मीर फाइल्स इस फिल्म के बनने का रास्ता लगभग 32 साल लंबा रहा है इसके ठीटर तक पहुचने का रास्ता भी बहुत मुश्किल रहा लेकिन आज यह फिल्म तरश्कों को पसंदा रही है फिल्म के पहले दिन का कलेक्शन उम्मी से जादा रहा लगभग 4 करोड कर रहा दूसरे दिन का कलेक्शन लगभग 7 करोड कर रहा फिल्म को क्रिटीसियस ने 5 में से 3 स्टार की रेटिंग दी लेकिन इन सबसे अलग हम आपको बताने चा रहे हैं इस फिल्म को देखने के बाद उन लोगों का रियक्शन जिनकी तकलीفों को सजो कर इस फिल्म ने परदे पर उतारा है फिल्म की कहानी रियल इंसिडेंट पर अधरित है फिल्म के डिरेक्टर वιवेक अगनियोतरी और अबने दूनेतरी पलवी जोशी ने इस फिल्म को बनाने के लिए पहले जो रिसर्च किया है वे इस फिल्म में नजर आता है किवल हमारे देश ही नहीं कश्मीर से निकाले गए कश्मीरी पंडित दुनिया के जिस किसी भी कोने में हैं उन सबसे मुलाकात करके बाच्छीत का तस्तावेच सजो कर एक ऐसी कहानी बुनी गई जिसमें लाखों कश्मीरी पंडितों का दर्द समेट कर दिखाने की कोशिश की गई है रॉंग्टे खड़े कर देने वाली यह सच्चाई आज जब दुनिया के सामने आ रही है तो दुनिया यह देख पा रही है कि सन 1990 में अतंगवादियों के जिहादी चुनून ने किस तरहे इंसानियत को श्रम सार किया अपनी धार में शिक्षाओं और परिवेश का नमूना पेश किया लेकिन आज भी इस देश में इस फिल्म के बन जाने के बाद विवेक रंजन अगने उत्री की तकश्मीर फाइल्स को नुकसान पहुचाने की कोशिश की जा रही है हमारे समाज में सफेद पोस्ट बंद कर बैठे इसलामो फोबिया फैलाने वाले नेगेटिव करेक्टर के लोगों के साथ साथ बॉलिवुड का एजंडा सेंटर भी नहीं चाहता है कि इस इसलामिक नरसंगार की सच्चाई को जनता के सामने आने दिया जाए फिल्म के प्रोड्यूसर और डिरेक्टर का मूरल डाउन करने के लिए एकोनॉमिकल बाइकट करने की कोशिश की जा रही है लेकिन इसके बावजूर लोग बड़ी संख्या में फिल्म को देखने जा रही है बॉलिवुड गैंग का इस फिल्म की रिलीज पर इतना दवाव है कि वह इस बात से समझा जा सकता है कि यह फिल्म पूरे देश में केवल 550 स्क्रीन पर ही रिलीज हो पाई है पहले दिन इस फिल्म की कमाई धाई से 3 करोड रहे जो विवेक अग्निहुत्री की पिछली फिल्म दताशकंद फाइल की पहले दिन की कमाई से कहीं जादा है दताशकंद फाइल ने पहले दिन किवल 80 लाख रुपे की कमाई की थी सन 1990 में कश्मीरी पंडितों के साथ जो हुआ उसे केवल एक पलायन का नाम देकर उस पर अपना एजंडा सैट कर दिया गया भारत के निवासी होने के बावजूद कश्मीरी पंडित भारत में शरनार्थी बन गए या फिल्म इस नेटिव को रिजेक्ट करते हुए पंडित बीते 30 सालों से शरनार्थी का जीवन जी रहे हैं उनके घरों दुकानों और उनकी प्रापर्टी पर उन लोगों ने कबजा कर लिया है जिनकी वजह से उनने कश्मीर छोड़ना पड़ा आज भी यह कश्मीरी पंडित नयाई के उमीद में इंतजार कर रहे हैं सबसे अजीब बात तो यह है कि देश में इतनी बड़ी घटना घट गई लेकिन आज तक इस विशे पर कोई ऐसी फिल्म नहीं वाई जिसने इन लोगों के दर्द को समझा हो लेकिन आज जब निर्देशन विवेक रंजन अगनियोतरी की यह फिल्म आई कि लोगों का एमोशन कुछ इस तरह से फूट पड़ा कि कश्मीर की पीड़ा को प्रतक्श छेलने वाली हमेटम अपने दर्द पर काबू नहीं रख पाई उन्होंने फिल्म के निर्देशक विवेक रंजन अगनियोतरी को अपने बेटी की तरह करे लगा लिया उनके दिल से निकले यह शब फिल्म के कलाकारों, निर्देशक, निर्माताओं और पूरी टीम के लिए शेष्ट पराशमिक और सम्मान है इस फिल्म में अनपमखेर, मित्र चक्रवर्दी जैसे दिकच कलाकारों ने जो शानदार अपने किया है उसने इस फिल्म के उतिश को पूरा करने में कोई कसर बाकी नहीं रखी कपिल शर्मा ने नहीं किया फिल्म का प्रमोशन इस फिल्म को लेकर खबर यह भी आई कि फेमस कॉमेडी शो चलाने वाले कपिल शर्मा ने भी इस फिल्म के प्रमोशन से अपने हाथ पीछे खीश लिए उन पर आरोप लगे कि उन्होंने फिल्म के निर्देशक निर्माता उसकी स्टार कास्ट को अपने प्रोग्राम में आमंत रित नहीं किया जिसे लेकर कपिल शर्मा की काफी आलोचना भी हुई और अपनी चुपपी तोड़ते हुए कपिल शर्मा ने सोशल मीडिया यूजर को लिखा कि एक जिम्मधास सूशल मीडिया यूजर होने के नाते आपको एक पक्ष पर भरुसा करके अपनी राए देनी की बजाए दोनों पक्षों को जानने और समझने का प्रयास करना चाहिए जम्मू कश्मीर में दा कश्मीरी फाइस त्रीटरों में लग चुकी थी फिल्म को देखने के लिए दर्शों की एक भारी भी फिल्ट थीटर पर पहुँच चुकी थी लेकिन एन वक्त पर फिल्म के दिखाय जाने पर रोक लगा दी गई ये रोक अदालत के फैसले के वजह से लगी हलाकि लोग इस बात को जानने के बाद काफी गुस्से में आ गए वा कश्मीर के सच्चाई पर बनी इस फिल्म को देखना चाह रहे थे इसकी चलते कुछ लोग पुलिस से भी बिढ़ गए लेकिन बाद में पुलिस ने उन्हें समझाया कि अदालत के आदेश के तहट इस फिल्म को थेटर में दिखाने से रुका गया है और दरसल इस फिल्म में उस दोर के एक एरफोर्स आफिसर्स के उपर कुछ सीन दिखाए गए है और दरसल स्कौाइटन लीडर रवी खना दुरभागे से उन शहीदों में शामिल है जो इससे दोरान कश्मीर में आतंगवादियों के हातों शहीद होए थे और दरसल 25 जनवरी 1990 को शीनगर में यासीन मलेक और उसके साथियों ने वायू सेना के चार जवानों पर हमला करके उने शहीद कर दिया स्कुएडर लीडर रवी खना की पतनी निर्मला का कहना है कि इस फिल्म में उनके पती पर जो सीन फिल्माए गाए हैं वे सही जानकारी पर अधारित नहीं है इस बात को लेकर अधालत ने फिल्म के दिखाए जाने पर नकेवल रोक लगाई है बलकि फिल्म के डिरेक्टर विवेक अगनेहुतरी के सामने दो विकल्प दिये हैं या तो गहर रवी खना की उपर फिल्माए गए सबी सीन को फिल्म से निकाल दें या फिर उन सीन में बतलाव करें इन तमाम रुकावणों के बावजूद फिल्म में रिलीज हुई और देश के दूसरे हिस्सों में लोगों के दोरा देखी जा रही है इसके साथ ही इस फिल्म के देखने के बाद लोगों का अभूत पूर्व रियक्शन सामने आ रहा है इस फिल्म की स्क्रीनिंग रखी गई थी इस दोरान फिल्म को देखने वाले दर्शक अपनी सीट पर ही बैठे बैठे रोने लगे कुछ दर्शक तो विवेक अगनिहुतरी के पैर चूने लगे ऐसा नहीं है कि कश्मीर समस्या पर पहले फिल्म नहीं बने इसके पहले विधू विनोच चोपडा की फिल्म शिकारा आई थी जिसे लेकर यह बात सामने आई थी कि कश्मीरी पंडितों का दर्द सब के सामने रखा गया है लेकिन जब फिल्म की स्क्रीनिंग रखी गई और उस फिल्म को कश्मीरी पंडितों की कम्यूनिटी ने देखा तो विदू विनोच चोपडा को कश्मीरी पंडितों के विरोध का सामना करना पड़ा क्योंकि उन्हें लगा कि एक प्रेम कहानी को बेचने के लिए फिल्म के प्रेडियूसर डिरिक्टर ने कश्मीरी पंडितों के दर्द का सहारा लिया है इंसानिया जहां शर्मसार हो जाती है वहीं इसलामे के जिहाद फलता फूलता है इस फिल्म को लेकर शिया समधाई ने भी सुप्रीम कोट में याच का दायर की है उनका कहना है कि इस फिल्म में उनके लीडर की तस्वीर को गलत तरीके से दिखाए गया है उनका कहना है कि फिल्म में शिया नेता आयातुलाह खामने को आतंगवास से जुड़ा गया है जो कि उनकी धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुचाता है शिया नेता कलवे जवाद ने इस मामले में केंद्रिय सूचना एवं प्रसारन मंत्री अन्राक ठाकुर को चिठी भी लिखी है जिसमें उन्होंने फिल्म पर बेन लगाने या फिर उसमें बदलाओ करने का आग रह किया है लेकिन फिल्म के डिरेक्टर विवेक रंजन अगने उत्री का कहना है कि फिल्म का एक एक सीम और उसकी एक एक इन्फॉमिशन उनके रिसर्च से निकल कर आई है वे किसी तरह के बदलाओ की मूड में नहीं है ऐसी ही कुछ वजहों की चलते फिल्म के डिरेक्टर विवेक रंजन अगने उत्री के खिलाप फत्वा भी चारी किया गया है कश्मीर नरसंगार को जवाहरलाल नहरू विश्वित्याले के कुछ इंटुलेक्च्वल ने अलग ही रंग दे दिया है पुरे मामले को कुछ इस तरह से दवा दिया गया है जैसे कुछ हुआ ही ना हो और रोने वाले रोते रह गए आज जाकर उनका दर्द बाहर आया है आपका इस बारे में क्या कहना है हमें कॉमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएगा फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में तब तक के लिए जैहिंद जैभारत वन्दे मात्रा